iFFALCON ने भारत के अंदर अपने टीवी की नई सीरीज लॉन्च कर दी है और ये टीवी आपको 43 इंच से लेकर 65 इंच की चार स्क्रीन साइज में देखने को मिलते हैं। यहाँ पर भले ही स्क्रीन साइज आपको चार मिल रहे हैं, लेकिन जो स्पेसिफिकेशन है वो चारों में बिल्कुल सेम ही आपको देखने को मिलेंगे। इन चारों ही टीवी के अंदर आपको 4K रेजोल्यूशन और 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो चलिए आज की वीडियो में हम इन्हीं के प्राइस और स्पेसिफिकेशन के बारे में जान लेते हैं। मैं हूं परवीन और आप देख रहे हैं हमारे चैनल tu Unboxing. तो बेहद ही पतले बेजल के साथ iFFALCON के ये टीवी U62 के मॉडल के नाम से लॉन्च किए गए हैं। इन टीवी के अंदर आपको मैक्सिमम 280 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलती है। इतना ही नहीं, यहाँ पर आपको HLG और HDR10 जैसे काफ़ी लेटेस्ट फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। iFFALCON के इन टीवी में आपको डायनेमिक्स कलर इनहेंसमेंट्स का एल्गोरिदम देखने को मिलता है, जिस वजह से जो पिक्चर क्वालिटी है वो काफ़ी बेटर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। iFFALCON के इन टीवी के अंदर आपको क्वाड कोर प्रोसेसर और ड्यूल कोर जीपीयू दिया गया है। यहाँ पर इन सभी टीवी के अंदर आपको दो जीबी रैम और सोलह जीबी इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगी। इसके अलावा iFFALCON के ये टीवी गूगल टीवी के इंटरफेस पर आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको गूगल क्रोमकास्ट बिल्ट इन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर वॉइस कमांड के लिए गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट भी दिया गया है और रिमोट के अंदर भी वॉइस कंट्रोल का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो आप चाहे तो रिमोट के द्वारा वॉइस से या फिर डायरेक्ट गूगल असिस्टेंट के द्वारा वॉइस से अपने टीवी को यहाँ पर कंट्रोल भी कर सकते हैं। इस टीवी के अंदर आपको 12-12 वोट के दो स्पीकर देखने को मिलते हैं, यानी कि टोटल आउटपुट आपको 24 वोट का मिल जाता है। यहाँ पर ड्यूल चैनल के दो स्पीकर दिए गए हैं। ये स्पीकर Dolby Audio और DTS true surround sound को भी सपोर्ट करते हैं। अब iFFALCON के इन टीवी के अंदर आपको सबसे नई चीज जो देखने को मिलेगी वो यहाँ पर माइक्रो डिमिंग टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। माइक्रो डिमिंग टेक्नोलॉजी की वजह से ब्राइटनेस और डार्कनेस दोनों ही बहुत ही बेहतरीन तरीके से एडजस्ट होते हैं और उसकी वजह से आपको यहाँ पर जो कलर्स है वो काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज होकर दिखते हैं, जिस वजह से पिक्चर क्वालिटी और भी ज़्यादा बेटर यहाँ पर देखने को मिलती है। कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर आपको लगभग सभी पोर्ट भी मिल जाते हैं, जिस प्रकार से तीन HDMI के पोर्ट यहाँ पर मिलते हैं, जिसमें से एक EARC का पोर्ट आपको मिल जाता है और दो USB के पोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा एक इथरनेट, एक AV का पोर्ट और एक RF का पोर्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। इनके अलावा ड्यूल वाईफाई बैंड और ब्लूटूथ का सपोर्ट भी यहाँ पर दिया गया है। अब iFFALCON जाना जाता है अपने एग्रेसिव प्राइस की वजह से, क्योंकि जो iFFALCON है वो एक मिडिल क्लास को ध्यान में रखते हुए अपने टीवी के प्राइस है वो डिसाइड करता है। तो यहाँ पर भी जो प्राइस है वो काफ़ी कम आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर चार स्क्रीन साइज में ये टीवी लॉन्च हुए हैं। सबसे पहला है 43 इंच का टीवी जो कि आपको पच्चीस हजार नौ सौ निन्यानवे में देखने को मिलता है। दूसरा है 50 इंच का टीवी जो कि आपको अट्ठाईस हजार नौ सौ निन्यानवे में देखने को मिलता है। तीसरा 55 इंच का टीवी जो कि आपको तैंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे।
और 65 इंच का जो टीवी है ये आपको उनसठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिलता है। ये सभी टीवी फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है, जिनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूं, आप चाहें तो वहां पर जाकर भी इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। आपका iFFALCON के टीवी के बारे में क्या ख्याल है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।